जी, इस लेक्चर के अंदर आपको singular value decomposition method मैं बताने वाला हूँ, जो बेसिकली system of equations को रिजॉल्व करने के लिए या सॉल्व करने के लिए हम यूज़ करते हैं। होता क्या है कि ये SVD मेथड एक ऐसा मेथड है जो बहुत ज़्यादा यूज़ होता है कंप्यूटेशनल एनालिसिस के अंदर, आपकी डायमेंशनैलिटी रिडक्शन के अंदर, जो जब आप Python with data science use कर रहे होते हैं, और अनसुपरवाइज लर्निंग के अंदर ये बहुत हैवी किस्म का यूटिलाइज़ किया जाता है। जब आपकी बहुत ज़्यादा डिमेंशन हो जाती हैं, you can utilize this method to resolve the और solve the equation for X, Y और जी और अदर डायमेंशन एज वेल। इसमें मैं ज़्यादा डिटेल में अभी नहीं जाऊंगा because machine learning के, अ, जब टॉपिक आएगा उसके अंदर बहुत डिटेल में हम देखने वाले हैं। But for now we will focus only on singular value decomposition की होती क्या और इसको किस तरीके से हम रिजॉल्व करते हैं। Singular value decomposition अगर आप इसको देखें तो इसका लिटरल मतलब ही ये है कि सिंगुलर वैल्यू के अंदर हम डीकम्पोज करते हैं किसी एक चीज़ को। जैसा कि एल यू decomposition method था हमारा पीछे वाला, जिसके अंदर हमने ये देखा था कि हम लोअर एंड अपर के अंदर चीज़ों को कन्वर्ट करते हैं, जो पिछला मेथड था। इसी के अंदर भी हम डिकम्पोज करेंगे किसी एक चीज़ को। वो कौन सी चीज़ है मैं अभी आपको बताता हूँ। हमारे पास जब भी कोई इक्वेशन होती है, हमारे पास आता है जी A X is equal to B, यानी कि ए हमारे पास एक मैट्रिक्स है जो कॉफिशिएंट का है, एक्स हमारे पास वेरिएबल मैट्रिक्स है, this one is constant matrix. तो जब हमारे पास ए एक्स प्लस बी आ रही होती है तो इसका मतलब ये हुआ कि जब भी हम डीकम्पोज करेंगे हम हमेशा ये ए को डीकम्पोज करेंगे, जैसे हमने पिछले लेक्चर में भी देखा। अब singular value decomposition क्या करता है, ये बेसिकली आपके मैट्रिक्स को गिवन एन एन मैट्रिक्स के थ्री टाइप्स के अंदर कन्वर्ट कर देता है। वो कौन से तीन टाइप्स होती हैं वो मैं आपको बताता हूँ। और ये कैप्चर क्या करता है, essential geometric and algebraic properties of original matrix, यानी कि ये जो ए है ना ओरिजिनल हमारा मैट्रिक्स, इसकी algebraic, algebraic and geometrical properties को रिटेन करते हुए इसको कन्वर्ट करता है तीन मैट्रिसेस के अंदर। वो कौन से तीन मैट्रिसेस हैं वो हम देखते हैं। यानी कि हमारे पास इक्वेशन बनती है x is equal to B, हम ए को लेते हैं, ए को तोड़ते हैं, डिकम्पोज करते हैं तीन मैट्रिक्स के अंदर। One is U, the second one is this sign जिसको हम देखते हैं क्या होता है, and then V and then T इसके ऊपर लगाता है। तो आपको पहले अच्छे तरीके से पता है कि ए अगर हमारे पास एक, एक, एक मैट्रिक्स है तो अगर हम इसका ट्रांसपोज लेते हैं तो ये ए टी हो जाएगा, ठीक है। सो ये तो आपको चीज़ समझ आती है। अब बाकी चीज़ें देखते हैं कि ये हैं क्या। इस इक्वेशन के अंदर ये तीन मैट्रिक्स हैं, एक, दो और तीन। अब जो यू है ये क्या है, यू इसको हम बोलते हैं ये कोई भी एक मैट्रिक्स है is an M cross M, यानी कि आपके पास जितनी भी कोई चीज़ें आती हैं, जो एलिमेंट्स आते हैं मैट्रिक्स के, वो उनको एम बोला जाता है बेसिकली। तो उसके अंदर जब हम देखें तो ये ऑर्थो, ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स बनाता है, ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स यानी कि ऐसा मैट्रिक्स जो राइट एंगल हो, ठीक है। और अभी आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि एक मिनट लें और सर्च करें कि ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स क्या होता है, क्योंकि जब तक आप इसकी एग्जाम्पल नहीं देख लेते आपको समझ नहीं आनी। ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स यानी कि राइट एंगल मैट्रिक्स। चले मैं आपको इसकी एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ, फिर शायद आपको क्लियर हो जाए। आपने एक तस्वीर देख ली होगी। अगर एक मैट्रिक्स है हमारे पास ए जो कुछ इस तरीके से है, यानी कि वन ज़ीरो वन ज़ीरो का हमारे पास, ज़ीरो वन का हमारे पास मैट्रिक्स है, ठीक है। आप अगर इसका ट्रांसपोज लेते हैं that would be equal to the inverse of this, ठीक है, यानी कि इसका इन्वर्स जो है वो बेसिकली इस तरीके से आ जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि when you multiply this with like this, तो आपके पास जो आंसर आएगा that would be equal to an identity matrix. Let me write it again. Identity matrix बनेगा, यानी कि सॉरी, अगर आप ए टी को ए के साथ मल्टीप्लाई कर दें या वैसे कर दें तो ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स आपके पास इसका आंसर आएगा, ठीक है। सो यूजुअली क्या होता है, राइट एंगल मैट्रिक्स है, इसका मतलब ये है कि जिसका इन्वर्स जो है उस मैट्रिक्स के ट्रांसपोज के इक्वल हो जाए। ओके, सो अब आपको ये समझ आना ज़रूरी है कि ये यू मैट्रिक्स एक हमारे पास आएगा। मैं नीचे वाला जो है उसको मैं रिमूव कर देता हूँ। एक आपके पास आएगा यू मैट्रिक्स जो हम डिकम्पोज कर रहे हैं, ठीक है। And then the next one would be आपका अगला मैट्रिक्स जो है उसको हम देखते हैं। So, uh, that would be this sign. इस साइन को बड़ा यूज़ किया जाता है math में और एक्सेल में भी आपने यूज़ किया होगा। इस साइन को बोला जाता है सिग्मा, ठीक है। और इस साइन का क्या मतलब है, ये भी एक मैट्रिक्स है। This is another matrix, is an other matrix, क्योंकि जारी बात है ए को तोड़ा है यू के अंदर और दूसरा आपके पास सिग्मा है। दिस इज अनदर मैट्रिक्स जो हमारे पास एम क्रॉस एन का मैट्रिक्स है, यानी कोई भी वैल्यू हमारे पास हो सकती है। और यहाँ पे इसके डायगोनल के अंदर, डायगोनल matrix with non-negative, with non-negative real numbers on the diagonal, non-negative real numbers on the diagonal, ठीक है। मतलब ये कि जब आप सिग्मा की बात करेंगे उसके जो डायगोनल होगा ना उसके अंदर नॉन नेगेटिव रियल नंबर्स होंगे, ठीक है। और बेसिकली इसको हम सिंगुलर मैट्रिक्स भी बोल देते हैं, जो मैंने आपको पढ़ाया था। सिंगुलर मैट्रिक्स क्या होता है ये मैंने आपको बताया था, मैं रिपीट नहीं करने वाला because you should learn and also check your previous, uh, जो लेक्चर्स हैं वो, ठीक है। तो ये दो मैट्रिक्स हमारे पास हो गए। पहला मैट्रिक्स ये है कि जो ऑर्थोगोनल होगा एम क्रॉस एम का, इसका मतलब ये है कि जितनी रोज हैं उतने कॉलम्स हो सकते हैं। और यहाँ पे एम एन एन एम हमारे पास आ गया, ये हमारे पास डायगोनल इसका नॉन नेगेटिव होगा। And then the third one would be V, और उसके ऊपर जो टी छोटा सा लिखा है, ये क्या होगा, ये ट्रांसपोज होगा, होगा हमारे वी मैट्रिक्स का, ठीक है। Transpose of N cross N V orthogonal matrix, ठीक है। सो अब वी क्या है, एन क्या है, एम क्या है, एन क्या है, वो देखते हैं, ठीक है। ओके, ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स को हम डिफाइन पहले कर लेते हैं, जो मैंने पहले भी आपको बताया कि राइट एंगल मैट्रिक्स होते हैं, लेकिन ये हमारे किस काम आएंगे उसके लिए हम इसको एक रिफाइंड डेफिनेशन के अंदर पहले लिखते हैं। सो ऑर्थोगोनल मैट्रिसेस, कुछ की टर्म्स हमारे लिए ज़रूरी हैं जब हम SVD को पढ़ते हैं। उसमें पहला है जी ऑर्थोगोनल मैट्रिसेस या ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स क्या होता है, ठीक है। कोई भी एक मैट्रिक्स Q, ठीक है, is an orthogonal matrix when its transpose यानी कि QT जो है इज ऑल्सो इट्स इनवर्स, यानी कि Q माइनस वन। इसका मतलब ये हुआ कि जो QT है वो Q के इनवर्स के इक्वल है, then it's called orthogonal matrix, ठीक है। In SVD both U and V are orthogonal matrix. So in SVD यानी कि singular value decomposition के अंदर U भी वही होगा और हमारे पास जो V है वही, वो भी वही होगा। यानी कि जो तीन हमने पार्ट्स तोड़े हैं U, सिग्मा एंड वी इसका ट्रांसपोज। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसमें से दो की हमें समझ आ गई कि दो इसमें से ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स हैं, यू एंड वी, पीछे बचा सिग्मा, ठीक है। अब हम देखें कि सिग्मा क्या है। सिग्मा बेसिकली आपके पास एक ऐसा मैट्रिक्स है जिसके अंदर singular values जो हैं वो आती हैं। अब इसके लिए हमें एक टर्म समझनी होगी कि singular values क्या हैं, singular values क्या होती हैं, ठीक है। ये अगली टर्म है जो हमें समझनी होगी, ठीक है। हम क्या करते हैं, अगर ए मैट्रिक्स हमारे पास है ना कोई भी, तो इस मैट्रिक्स की डायगोनल पे जो वैल्यूज हैं singular values कहलाएंगी, और वो जो सॉरी इस मैट्रिक्स की जो वैल्यूज हैं जो हम सिग्मा के अंदर लिखेंगे डायगोनल के ऊपर, वो सारी singular values को लेके आएंगे, ठीक है। और इसको हम कैसे काउंट करते हैं, ये थोड़ी सी कम्प्लेक्स वैल्यूज़ होती हैं, बट वी विल सी, जिसकी बेस पे इसको singular values decomposition बोला जाता है। I will give you an example for them as well. So सबसे पहले देखते हैं कि ये क्या चीज़ होती है, ठीक है, singular values, और इसी के ऊपर singular value decomposition का पूरे का पूरा जो मेथड है वो, अ, अकर करता है, ठीक है। सो लेट्स सी, यहाँ पे, यहाँ पे हमारे पास सिंगुलर वैल्यू को मैं डिफाइन करता हूँ, आपको बताता हूँ कि क्या होती हैं, but before that we need to understand कि the diagonal, the diagonal entries, कौन सी एंट्रीज, ये वाली जो साइड वाली होती हैं, ये वाली entries, the diagonal entries of a sigma, of sigma vector, uh, sigma matrix are singular values of, singular values of किसकी, ए की singular values होती हैं। यानी कि यहां पे जितनी वैल्यूज आएंगी डायगोनल के अंदर वो ए की singular values होंगी। पहली बात तो ये। दूसरी बात जो जरूरी है singular values के लिए क्या होती हैं वो, दे आर क्या होंगी, अब यहां पे सोच, सोच के देखिएगा कि किस तरीके से singular values आती हैं। स्क्वायर रूट्स, किस चीज का square root, square root of the eigenvalues, eigenvalues of किस चीज की, square root of the eigenvalues of A T A और ए ए टी, ठीक है। या तो इसकी eigenvalues या इसकी आइगन वैल्यू, जब इन दोनों को आप मल्टीप्लाई करते हैं तो जो उनकी eigenvalues हमारे पास आती हैं उसको हम जब स्क्वायर रूट लेते हैं तो वो हमारे पास singular values होती हैं, ठीक है। So they are the square root of the eigenvalues of A T A and A A T, ठीक है। नंबर थ्री, ऑब्वियसली हमें eigenvalues का भी नहीं पता, so we will look into it. मिसाल के तौर पे इसको अभी मैं ज़रा साइड पे रखता हूँ। अगली चीज़ जो ज़रूरी है Singular values S V यानी कि singular values are always क्या होंगी, गौर कीजिएगा, नॉन नेगेटिव, नेगेटिव नंबर्स। अब मुझे बताएं, अब आपको समझ आई कि स्क्वायर रूट क्यों लिया जा रहा है उन वैल्यूज का? नहीं समझ आई? चले हम देखते हैं। और या हम eigenvalues को किस तरीके से लिख रहे हैं, या यहाँ पे जो प्रोसीजर चल रहे हैं ये क्यों हमें पॉजिटिव वैल्यूज देंगे, we will see that. So अभी कंफ्यूज ना हो। So S V are always non-negative numbers and are usually arranged in descending order. Number 4, usually arranged in descending order. ये SVD जो है ना, singular value decomposition, ये इस एक मेन टॉपिक के ऊपर ही बनता है। हमें u और v का पता चल गया जो हमने पहले देखा था, जो हम ax is equal to b लिखते हैं, a को तोड़ा है हमने u सिग्मा एंड v का transpose into x is equal to b। तो u और v जो है हमारे पास ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स हैं, सिग्मा जो है इस पे सारा कुछ मैटर करता है और सिग्मा के डायगोनल के अंदर सारी की सारी singular values होती हैं। These singular values are the square root of this thing, यानी कि इनकी eigenvalues का स्क्वायर रूट है, and then these values are always descending order में ऑर्डर होती हैं एंड नॉन नेगेटिव। ये इनकी प्रॉपर्टीज हैं singular values की, ठीक है। यहां तक आपको क्लियर हो गया कि singular values होती क्या हैं, समझ आ गई है कि नहीं? ओके, सो यहां तक आपको समझ आ गई कि singular values जो हैं पॉजिटिव इस वजह से रखनी है क्योंकि स्क्वायर रूट हमारे पास डिफरेंट तरीके से काउंट किया जाता है और उसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं स्क्वायर रूट लेने की भी। ऑब्वियसली इसी वजह से मैंने आपको बोला था कि जो आप बेसिक algebra है उसके लेक्चर ज़रूर देख लीजिएगा। यहाँ तक अब आपको समझ आ गई। अब हम देखते हैं कि eigenvectors क्या होते हैं, जो एक और की टर्म है जो हमने यूज़ करनी है इस पूरे एक SVD के अंदर, eigenvectors. अच्छा, वेक्टर्स की तो आपको समझ है ना कि नहीं समझ? वेक्टर्स की आपको अच्छे से समझ है। अब eigenvectors क्या है और इनको इकट्ठा लिखा जाता है बाय the way, eigenvectors, ठीक है। eigenvectors क्या होते हैं हम इनको देखते हैं। eigenvectors क्या हैं? द कॉलम्स, जो कॉलम्स हैं किस चीज के, यू के, ठीक है, are the eigenvectors of A into A transpose, यानी कि जो यू हमारे पास एक मैट्रिक्स है उसके जो कॉलम है those are called eigenvectors, यानी कि जो ऊपर से नीचे को कॉलम्स होते हैं एक मैट्रिक्स के अंदर। से फॉर एग्जांपल ये आपके पास एक मैट्रिक्स है तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, मैं सिर्फ एग्जांपल दे रहा हूँ, I am not writing into like really detailed way, मैं सिर्फ आपको एग्जांपल दे रहा हूँ कि ये जो अगर यू मैट्रिक्स है इसके जो कॉलम्स है ना ये हमारे पास eigenvectors हैं, ठीक है। वेक्टर्स क्या होते हैं, बेसिकली आपकी क्वांटिटी होती है जो ऊपर से नीचे को मूव करती है, ठीक है। अब आगे चलते हैं। अब दूसरी चीज़ क्या है यहाँ पे, एक और इंपॉर्टेंट चीज़, the columns of V, the columns of V matrix, ठीक है, और या रोज ऑफ वी का ट्रांसपोज। आपको भी पता है ना, कॉलम्स को जब आप रोज में कन्वर्ट करते हैं तो वो ट्रांसपोज ही होता है ना प्रोसीजर। तो वही बात बताई गई है कि द कॉलम्स ऑफ वी और the rows of V transpose are the eigenvectors, are the eigenvectors of A transpose A, ठीक है। अब आप गौर करें, मैंने आपको बताया था कि A multiplied by A transpose या A transpose multiplied by A, जब आप वी को देखेंगे तो आपने इन चीज़ों का ख्याल रखना है, जब आप यू को देखेंगे तो आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है। तो आपके पास समझ आ गई कि जब आपके पास इसका कोई आंसर आएगा तो हमारे पास बेसिकली उसके जो eigenvectors होंगे वो यू के अंदर आ जाएंगे, एक मैट्रिक्स के कॉलम बन जाएंगे। और जब हम इस एक प्रोसीजर को परफॉर्म करेंगे तो उसके जो कॉलम्स होंगे वो हमारे पास वी के, अ, जो मेन मैट्रिक्स के पॉइंट्स बन जाएंगे, ठीक है। इसका मतलब ये है कि जब हम ए ट्रांसपोज ए को मल्टीप्लाई करें या ए इंटू ए ट्रांसपोज करें, ये दो चीज़ें हमें you and we जो है वो प्रोवाइड कर देती हैं। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब हम बारी-बारी इन चीज़ों को देखते हैं। सबसे पहली चीज़, हम एक एग्जाम्पल को लेके चलेंगे, फिर हम आगे मूव करेंगे कि एग्जाम्पल के अंदर हम किस तरीके से जो, अ, eigenvalues और eigenvectors जो हैं उनको चेक करेंगे। हमारे पास एक मैट्रिक्स है, to be very easy I will write two by two का मैट्रिक्स जो हमारे लिए ज़्यादा ईजी होगा। टू बाय टू का एक मैट्रिक्स लेते हैं, ठीक है। इसको बोलता हूँ ए और इसकी वैल्यूज़ हैं थ्री फोर ज़ीरो एंड फाइव। अपनी नोटबुक पे ये लिखते जाएं प्लीज़, क्योंकि SVD को समझना एग्जाम्पल के बिना बहुत मुश्किल है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसका SVD फाइंड करेंगे। ऑब्वियसली आपको खुद नहीं करना पड़ता अगर आपके पास कोई प्रोग्रामिंग, अ, लैंग्वेज है तो SVD कंप्यूटे-, कंप्यूटेशन या कंप्यूटिंग SVD मैं लिख लेता हूँ, कंप्यूटिंग SVD, ठीक है, कंप्यूटिंग SVD, हम SVD को कंप्यूट करते हैं, यानी कि singular value decomposition को, डिकम्पोजिशन को। सो, सबसे पहला काम आपको भी पता है, मैं क्या करूँगा, कंप्यूट करूँगा। तो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताता हूँ। नंबर वन हमने क्या करना है, कंप्यूट ए ट्रांसपोज ए, ठीक है, ये पहले कंप्यूट करें, ठीक है। नंबर टू कंप्यूट करें ए ए ट्रांसपोज, यानी कि आपको समझ आ गई ए ट्रांसपोज पहले और एक बाद में। नंबर थ्री पे हमने क्या करना है, हमने, बल्कि इसको मैं ऐसे लिखता हूँ फ्लो चार्ट की शक्ल में ताकि आपको नज़र आए, इन दोनों के eigenvectors को फाइंड आउट करना है, ठीक है। Find their eigenvectors and eigenvalues, सही है, ये आपको समझ आ गई, ये स्टेप थ्री हो गया हमारा। सो मैं वन टू यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे थ्री लिख देता हूँ, ठीक है। इसके बाद अगला काम आपने क्या करना है, मैं एक फ्लो चार्ट की शक्ल में लेके जाता हूँ ताकि आपको याद रहे कि ये चीज़ें कैसे चलनी है। Then what we will do, we will actually construct, यहाँ से हम चौथे स्टेप पे चलते हैं, that is construct sigma using the square root of non zero eigenvalues. क्योंकि हमारे पास eigenvalues यहाँ पे आ गई हैं, ये वाली, ठीक है। अब हमने क्या करना है, कंस्ट्रक्ट करना है सिग्मा। सिग्मा क्या है, इसको हमने कैसे कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया, we will do using the square roots of किस चीज का, the non negative, sorry the non zero, not non negative, not zero eigenvalues, eigenvalues, ठीक है। उसका हम स्क्वायर रूट लेंगे नॉन जीरो का, क्योंकि जीरो का स्क्वायर रूट नहीं लिया जा सकता ना। ओके, देन इसके बाद हम क्या करेंगे, नंबर फाइव पे, इसके बाद जो अगला स्टेप है, I will write that in white, form करेंगे किस चीज़ को, जो हमारे पास सिग्मा आ गया अब, ठीक है। अब हमारे पास क्या आना है, यू एंड वी, इन दोनों को फॉर्म करेंगे किस तरीके से, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे eigenvalues यूज हो गई हैं स्टेप नंबर फोर में, यानी कि ये चीज़ हमने यूज़ कर ली है स्टेप नंबर फोर में। पीछे बचे हमारे पास eigenvectors, उनको यूज़ करेंगे स्टेप नंबर फाइव में। यहाँ पे form U and V using the eigenvectors, using the eigenvectors ऑफ किस चीज़ का, ए ट्रांसपोज ए का भी and A into A transpose, इन दोनों का, और इनको रिस्पेक्टिवली हमने देखना है। तो यहाँ पे बल्कि A A transpose and A transpose A. अब आपको भी समझ आ गई होगी, जैसे मैंने पहले बताया था वी के बारे में, जब मैंने बताया था तो मैंने आपको बताया था कि V is actually the eigenvectors of A transpose A, and जो मैंने आपको बताया था U is actually the eigenvectors of A A transpose, ठीक है। तो ये हमें समझ आ गई। इस कॉलम के, इसके जो वेक्टर्स होंगे वो इसके कॉलम्स होंगे, इसके जो वेक्टर्स होंगे यानी कि ए ए के आइगन वेक्टर्स वो इसके कॉलम्स होंगे। सो कॉलम्स ऑफ यू, ठीक है। सो मैं यहां पे इसको ऐसे ना लिख दूं, eigenvectors of A A transpose is equal to U के columns, and same for A transpose A into V के कॉलम्स, ठीक है। सो ये आपको अब याद हो जाएगा। अगर आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएं देन इसका मतलब है आपकी इक्वेशन जो है वो तो रिजॉल्व हो गई ना। कैसे रिजॉल्व हो गई? हमने यहाँ पे लिखा था A X is equal to B और ए को हमने तोड़ा था U V and T transpose के ऊपर। मैं यहाँ पे दोबारा से लिखता हूँ। अब अगर हमारे पास यहाँ पे आ जाए A X is equal to B, तो हमने इसको तोड़ा था यू सिग्मा एंड वी का transpose is equal to B. तो हमारे पास अगर ये तीन मैट्रिक्स आ जाएं, इन तीनों की प्रोडक्ट जो है हमारे पास वो किसके इक्वल होगी, बी के, ठीक है। और अगर उसको हम एक्स के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, and this is how you can actually resolve this matrix. अब होता यह है कि जब आप किसी भी मैट्रिक्स को लिखते हैं उसको किस तरीके से आप लेके चलेंगे, यानी कि किस तरीके से कंप्यूट करेंगे, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको ए मैट्रिक्स दिखाया, इसके फिर आगे वैल्यूज आपने फाइंड आउट करनी है, and then you will do step by step, A transpose A, A A transpose, find the eigenvectors and eigenvalues, and then you will go further, go further, ठीक है। अब होपफुली आपको इन, इस फ्लो चार्ट की समझ आ गई कि हमने करना क्या क्या है। Sorry, A transpose A, A A transpose, then उसके eigenvectors and eigenvalues की बेस पे सिग्मा, यू एंड वी को हमने डिराइव करना है। अब आपको एक प्रॉपर एग्जाम्पल के थ्रू मैं पूरी की पूरी, अ, जो है वो कंप्यूटेशन करके दिखाता हूँ, होपफुली आपको समझ आ जाएगी। मैंने पहले भी करनी चाहिए बट मैंने सोचा कि पहले आपको फ्लो चार्ट बता दिया जाए। So A is equal to four three zero minus five, तो ये प्रॉपर एग्जाम्पल है हमारे पास, प्रॉपर एग्जाम्पल, ठीक है, ये हमारे पास आ गया। तो स्टेप वन हम करते हैं जी, step one is equal to compute करेंगे A transpose and A and A A transpose, ठीक है, इन दोनों को कंप्यूट करने वाले हैं।
लेट्स सी, इन दोनों को कंप्यूट करते हैं तो हमारे पास ए दिया हुआ है, ठीक है। तो ए का जो ट्रांसपोज है वो क्या होता है, ए का ट्रांसपोज हमारे पास होगा four zero three and minus five, ठीक है। सो हमने रोज को कॉलम बना दिया। अब इन दोनों की प्रोडक्ट हम लिखते हैं, तो मैं डायरेक्टली आपको प्रोडक्ट बना के दिखा देता हूँ। ए ट्रांसपोज ए जो है इसकी जो प्रोडक्ट होगी four zero four zero three minus five, इसको हम करेंगे multiply with four three zero and minus five, ठीक है, इस तरीके से। और इसका जो हमारे पास आंसर आएगा that would be something like this. मैं डायरेक्टली आंसर लिख रहा हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। पच्चीस माइनस पंद्रह माइनस पंद्रह एंड पच्चीस, ठीक है, ये आ गया हमारे पास ए ट्रांसपोज ए का आंसर। अब हम करते हैं ए ए ट्रांसपोज, वही चीज़ है four three zero minus five. अब ट्रांसपोज बाद में आना है, ए मैट्रिक्स पहले आना है, वो है हमारे पास जी four zero three minus five. इसका जो हमारे पास आंसर आएगा दैट वुड बी डिफरेंट, ठीक है, और वो आंसर है जी हमारे पास सोलह बारह बारह एंड चौंतीस। क्योंकि आपको भी पता है कि जब भी हम ट्रांसपोज लेते हैं तो ये मैटर करती है सीक्वेंस, आप किस से किस साइड पे जा रहे हैं, ठीक है। सो आप आई और जे हैट इसकी बेस पे मल्टीप्लिकेशन कर रहे होते हैं। सो ये हमारे पास दोनों आंसर आ गए, कंप्यूट कर लिया हमने। अब हमने क्या करना है, हमने eigenvalues and eigenvectors जो हैं वो फाइंड आउट करने हैं, and then we will create a vector out, uh, create a U and sigma and V transpose matrix based on that. तो हम क्या करेंगे, eigenvector of A transpose A and A transpose A A transpose, इन दोनों के आइगन वेक्टर्स हमने देखने हैं, ठीक है, और फिर eigenvalues भी। तो पहले हम eigenvalues देख लेते हैं कि वो क्या होती हैं, and then we can move further then eigenvectors की तरफ। eigenvalues, eigenvalues क्या होंगी, इनको बल्कि इकट्ठा लिखा जाता है, मेरी आदत है जानबूझ के समझने के लिए मैं लिखता हूँ तो वो सेपरेट हो जाता है। अब दोनों की eigenvalues क्या होंगी, roots of the characteristic polynomial of A transpose A and A A A transpose. अब आपको एक थोड़ा सा काम ये करना होगा यहीं पे eigenvalues और आइगन वेक्टर को फाइंड आउट करने के, अ, जो फॉर्मूले हैं वो देखने पड़ेंगे, क्योंकि this is not really easily going कि आप किस तरीके से इन दोनों को फाइंड आउट करते हैं। जैसे आपके पास ये दोनों चीज़ें आ जाएंगी eigenvector and eigenvalues, then it would be easier for you. मैं यहाँ पे आपको हिंट दे देता हूँ कि eigenvalues कैसे फाइंड आउट करनी है आपने, लेकिन करनी है आपने है बाय द वे। सो यहाँ पे eigenvalues आ गई। eigenvalues किस तरीके से आएंगी मैं यहाँ पे आपको लिख के दिखा देता हूँ। यू हैव, uh, सो ये वाली eigenvalues जो हैं ये रूट्स हैं of the characteristics poly-, characteristic polynomial of Polynomial of A transpose A and A A transpose, ठीक है। और ये किस तरीके से फाइंड आउट किया जाता है, यूजुअली आपको कंप्यूटेशनल टूल चाहिए होते हैं, सही है। जो मैथमेटिशियन है उनको पता है कि पोलिनोमियल को फाइंड आउट आप कर सकते हैं, करेक्टरिस्टिक पोलिनोमियल को, लेकिन you have to find out there, uh, there are many computational tool, roots of polynomial, uh, roots of the characteristic polynomial of A transpose A and A transpose A A transpose. तो eigenvalues को फाइंड आउट करने के लिए you need some computational tool. Eigenvector क्या होंगे? Uh, once we have the eigenvalues, we can find the eigenvector corresponding to these eigenvalues for both A T A and A T T. So usually क्या होता है, आपको बेसिकली किसी सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ जाती है इस वक्त पे, और या आप कोई और टूल यूज़ कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल ऑब्वियसली आप मैथमेटिकल इक्वेशंस के थ्रू भी इन दोनों को फाइंड आउट कर लेते हैं, and then you have to use you know a big paper to find out these things. So आप में से कितने लोगों को पता है, आप में से कितने लोगों को पता है कि आप किस तरीके से, अ, eigenvalues and eigenvectors find out कर सकते हैं? कौन सी वैल्यू, अ, कौन सी लाइब्रेरी के थ्रू, कौन सी लाइब्रेरी के थ्रू आप कर सकते हैं? आप चेक कर सकते हैं। साइपाई के थ्रू भी हो सकते हैं, नमपाई के थ्रू भी, एस के लर्न के थ्रू भी आप कर सकते हैं। There are many other libraries, numerical Python जो है बेसिकली नमपाई, उसके थ्रू आप बेसिकली इसको कर सकते हैं। तो अब आपका, आपका काम ये है कि ये आपके पास मैट्रिक्स बन गया। इसका मतलब ये हुआ, जो मैं आपको कल बात बता रहा था कि एडवांस मेथड्स जो हैं उनके लिए हमें यूज़ करनी पड़ती है हाई कंप्यूटेशन पावर, और जितने मैट्रिक्स हमारे पास ज़्यादा होंगे इतना ही आसान हो जाएगा। लेकिन आपको इतना समझना ज़रूरी है कि eigenvectors and eigenvalues किस तरीके से कैलकुलेट होती हैं और इसके पीछे मेथडोलॉजी क्या है। वो बेसिकली होता यह है कि रूट्स या स्क्वायर रूट लिए जाते हैं किसी एक वैल्यू का और उसको कह देते हैं कि हम ये एक आइगन वैल्यू है। जैसे मैंने आपको सिग्मा बना के दिखाया, यू बना के दिखाया, वी का बना के दिखाया और उसका ट्रांसपोज वगैरह जो है हमने वो लिया, and then we can actually see with the matrix. लेकिन there are many other, uh, computational tools जो आप यूज़ कर सकते हैं। नमपाई यूज़ कर सकते हैं, साइपाई भी है, आई थिंक स्टैट्स मॉडल्स भी है। इसके बाद और भी math की बड़ी पाइथन की लाइब्रेरीज हैं, आर के अंदर काफ़ी पैकेजेस भी हैं, you can utilize those things. But at the end आपके पास जो eigenvalues and eigenvectors हैं, आपको समझ आनी चाहिए कि एक मैट्रिक्स को तोड़ के ये उसका हिस्सा है, ठीक है। मतलब ये कि eigenvalues और आइगन वेक्टर्स सारे का सारा रिप्रेजेंट नहीं कर रहे जो आपने देख लिया है। सो SVD जब हम लगाते हैं अक्सर औक़ात लोग कहते हैं आइगन वैल्यू आइगन वेक्टर आ गए, दैट्स इनफ फॉर अस। नहीं, आपको यू एंड वी ट्रांसपोज भी देखना है, नॉट ओनली सिग्मा, ठीक है। क्यों? सॉरी, आपको सिग्मा भी देखना है, not only U and V transpose. तो उसके लिए आप ये सारी कैलकुलेशन कर रहे होते हैं और SVD को मद्देनज़र रख के आप आगे चल रहे होते हैं, ठीक है। और बिलीव मी, अगर आप लिखेंगे ना इसको eigenvalues और आइगन वेक्टर को फाइंड आउट करना ऑन चैट जीपीटी और some other tools, you will see a complex equation models. लेकिन एट द एंड आप नमपाई या साईपाई के थ्रू इसको ईजिली फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। ये बताने का मकसद ये है कि आपके पास फाइनल जो रिजल्ट आता है वो किस तरीके से आता है। सो फॉर एग्जांपल आपके पास eigenvalues and eigenvectors आ चुके हैं, तो आप क्या करेंगे, उनकी बेस पे आप तीसरा फिर स्टार्ट करते हैं अपना स्टेप, विच इज़ ओके, यहाँ से आपने ट्रांसपोज ले लिया था, दूसरा फिर eigenvalues and eigenvectors find out कर लिए। उसके बाद आप करेंगे कंस्ट्रक्ट करेंगे अपने construct sigma U and V, ठीक है। और जब आप सिग्मा यू एंड वी को कंस्ट्रक्ट करेंगे उसकी बेस पे आप अंदाज़ा लगाएंगे आपके पास कौन कौन सी वैल्यूज़ जो हैं वो आ रही हैं, ठीक है। और फिर एट द एंड आप वेरीफाई भी करते हैं, इन्हीं सारी चीज़ों को आप वेरीफाई भी करते हैं। फॉर एग्जांपल आपने फाइंड आउट कर लिया, एक मैट्रिक्स आया सिग्मा का, दूसरा आया यू का, तीसरा आया वी का, आपने एक्स के साथ इनको मल्टीप्लाई करके बी के इक्वल रख के देखना है कि क्या ये ट्रू है या नहीं। अगर ट्रू हो गया दैट्स फाइन, अदरवाइज वेरिफिकेशन आपकी गलत है और बेसिकली ये ट्रांसपोज है, ठीक है। So you have to find. से फॉर एग्जांपल मेरे पास जो हाइपोथेटिकल वैल्यूज़ आती हैं वो कुछ इस तरीके से आ रही हैं। मेरे पास है जी सिग्मा, इसका एक मैट्रिक्स मेरे पास आ गया after actually calculating the values, तो ये मेरे पास वन आ गया, ज़ीरो ज़ीरो, और ये मेरे पास सिग्मा टू आ गया, ये मेरे पास वैल्यूज़ आ गई, ठीक है। और दूसरा मेरे पास आ जाता है जनाब यू, यू को मैं कुछ इस तरीके से लिख देता हूँ, इसकी जो वैल्यू है यू इलेवन आ गई, यू ट्वेल्व आ गई फॉर एग्जांपल, या यू इक्कीस, यू बाईस, whatever it's coming. So ये वैल्यूज़ आ जाएंगी मेरे पास। फिर वी की आ जाएंगी, वी वन वन आ सकता है, V one two, V one या टू वन कर दें या वी टू टू कर दें, सो समथिंग लाइक दिस। मेरे पास ये तीन मैट्रिक्स आ जाएंगे और SVD के अंदर ये तीनों के तीनों इंपॉर्टेंट हैं। अब आपको पता है कि जो ए ट्रांसपोज ए की वैल्यूज़ हैं और ए ए ट्रांसपोज की वैल्यूज़ हैं, ये मिल के या यू बनाती हैं या आपका वी बनाती हैं, ठीक है। तो इसका मतलब है इसके eigenvectors जो हैं इन चीज़ों में जाएंगे और जो सिग्मा है ये मिल के बनता है आपका किन चीज़ों से, the diagonal of the matrix A. जो डायगोनल है ना ए मैट्रिक्स का, दिस वन, दिस वन, उसकी बेस पे आपका सिग्मा बनता है। तो इसका मतलब है कि हम चार किस्म की डायरेक्शन जो है वो फाइंड आउट कर रहे हैं एक मैट्रिक्स की। से फॉर एग्जांपल मेरे पास मैट्रिक्स ये है फाइव सिक्स सेवन, हम क्या कर रहे हैं, हम डायगोनल भी इसकी डायरेक्शन देख रहे हैं यूजिंग सिग्मा, ठीक है, हम ऊपर से नीचे भी इसकी डायरेक्शन देख रहे हैं और लेफ्ट टू राइट भी देख रहे हैं। समझ आई बात की? यानी कि इस मैट्रिक्स में चेंज कैसे आ रही है। अब आप गौर कीजिएगा, गौर कीजिएगा बड़ी गौर से। हम सारी डायरेक्शन देख रहे हैं कि पहले से इस साइड पे जाओ क्या चेंज है, फिर उससे नीचे आओ क्या चेंज आ रही है, फिर उससे डायगोनल जाओ क्या चेंज आ रही है। तो हमारे पास ये तीनों डायरेक्शन पूरी नहीं होगी। फिर आप कहेंगे कि जहाँ पे जी ये कॉलम है वो रो बन रही है आगे, तो इन वैल्यूज़ का क्या कसूर है जो यहाँ पे आती हैं। रुको ज़रा, सब्र करो यार, इसी वजह से तो आप ट्रांसपोज ले रहे हो ना कि जो ऊपर आ गई हैं वो फिर कॉलम में आ जाएं। तो जैसे ही वो कॉलम में आएंगी आपकी ये वाली डायरेक्शन भी कवर हो जाएगी, डायगोनल भी, ये भी, ठीक है। मतलब कोई ऐसी चेंज बचेगी नहीं जो आपको पता नहीं है कैसे अकर हुई है। इसका मतलब ये भी है कि जितना मर्जी बड़ा मैट्रिक्स है, छः डायमेंशन का, सात का, आठ का, दस का, ग्यारह का, पंद्रह का, whatever is going on into the matrix, आपके पास SVD जो है singular value decomposition method, उसकी चेंज को देख के हमें बता सकता है कि ये मैट्रिक्स किस किस्म की ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो कर रहा है। समझ आ गई? हमारा मेन मकसद भी यही होता है, ट्रांसफॉर्मेशन को देखना। समझ आई बात की? अब जितनी कॉम्प्लेक्स कोई चीज़ होगी उतना ज़्यादा SVD आपका जो मेथड है वो अच्छा परफॉर्म करेगा as compare to Gaussian elimination method, Gauss Jordan method या आपके जितने अदर इटरेटिव मेथड्स वगैरह हैं। So be very careful whenever you are doing this SVD analysis. और इंशाल्लाह जब अब मैं जाऊंगा डायमेंशनलिटी रिडक्शन के चैप्टर के अंदर इन दिस कोर्स जो हमारा छः माह का है, then I am going to show you the each change. अब मैं आपको बताता हूँ ये ईच चेंज ज़रूरी क्यों है। रोबोट जब आप बना देते हैं, मेरी बात सुनिएगा, रोबोट हमेशा सीधा नहीं खड़ा रहता, वो बैठता भी है, वो स्पेस में मूव भी करता है, थ्री डी स्पेस के अंदर वो कहीं पे आता जाता भी है, वो कोई टास्क भी परफॉर्म करता है, सेम सिमिलर टू अस। आप सारा दिन एक ही जगह पे स्टैटिक तो नहीं ना बैठे रहते कि आप जैसे वो योगा करने वाले ऐसे बैठ जाते हैं स्टैटिक होके, वो अपना गर्दन भी नहीं हिलाते, ठीक है। सो वो स्टैटिक पोजीशन जो है basically that's it's kind of zero transformation without having any transformation. Transformation यानी कि जो मैट्रिक्स हैं एक्स वाई जी के अंदर या थ्री डायमेंशन के अंदर, वो हमें ये बताते हैं कि आप किस तरीके से मूव कर रहे हैं। और सिस्टम ऑफ इक्वेशन हमें ये बताती है कि कोई चीज़ किस तरीके से मूव की है।
फ्यूचर के अंदर आप देखेंगे कि जब हम ट्रांसफॉर्मेशंस को स्टडी कर रहे होते हैं, SVD हमें एक ऐसी वैल्यूज़ दे रहा होता है जो बाकायदा चेंज हो रही होती हैं। आपने कभी गौर किया कि जब कंप्यूटेशनल एनालिसिस चल रहे होते हैं वो कैसे मैट्रिक्स की वैल्यू चेंज हो रही होती हैं, पहले ज़ीरो थी, फिर वन, फिर टू, फिर थ्री, वो इतनी रैपिडली चेंज हो रही होती हैं कि आम बंदे के लिए उसको, अ, पढ़ना मुश्किल हो जाता है। इसी वजह से कंप्यूटेशनल पावर आती है और यही वजह है कि पाइथन के अंदर डेटा मैट्रिसेस के अंदर इजीली पढ़ा जाता है या अरेज के अंदर। क्यों? क्योंकि टू बाई टू का अगर मेरे पास मैट्रिक्स है, इसको टू डायमेंशनल अरे भी बोल सकते हैं हम, और इसको टेंसर की फॉर्म में भी आगे लेके जाएंगे। ये इस तरह के मेथड्स उसको आसान कर देते हैं कंप्यूट करना, eigenvalues फाइंड करना, eigenvectors फाइंड करना। There are many other tools जो हम यूज़ करने वाले हैं इंशाल्लाह आने वाले दिनों के अंदर। होपफुली आपको इस सारी कॉन्सेप्ट की समझ आ गई होगी। अब आपने करना ये है, eigenvalues क्या होती हैं, eigenvectors क्या होते हैं, इनके बारे में देख के आना है, ठीक है। इसी के साथ ही आज मुझे इजाज़त दें और इंशाल्लाह कल को मिलेंगे हम तकरीबन, अ, साढ़े नौ बजे अगेन, और कल को हम कंप्यूटेशन से आगे स्टार्ट करेंगे कि मैट्रिसेस को कंप्यूटर के अंदर कैसे कंप्यूट किया जाता है। और जो आपका टास्क है अभी, आपने इटरेटिव मेथड और क्रैमर्स रूल, इन दोनों को खुद से देखना है। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।